Hello guys welcome to Arunachal GK आप लोग के लिए गुड न्यूज़ है, जैसे कि आपको पता है Apssb ने LDC के लिए vacancy आउट किया है। सो, उसका बारे में जानेंगे कि डॉक्यूमेंट्स क्या ज़रूरी होगा और क्वालिफिकेशन क्या है, सैलरी और सिलेबस के बारे में जानेंगे और एज रिलैक्सेशन वो सब के बारे में जानेंगे। उससे पहले आपके लिए ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ लाया है। आप बैठे बैठे घर में बैठ के आप टेस्ट दे सकते हैं। Apssb pattern में होगा। आप एनरोल करने के लिए यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे कांटेक्ट कीजिए। बहुत कम प्राइस में है। थर्ड जुलाई से स्टार्ट होगा आपका प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए। तो अब यहाँ पे कांटेक्ट कीजिए और अपना नॉलेज एनहेंस कीजिए। सो लेट्स बिगिन. आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जुलाई सेवन से स्टार्ट होगा आपका फॉर्म फिलअप, और मैंने ऑलरेडी Apssb का फॉर्म फिलअप प्रोसेस वीडियो बना चुका है, तो आप उसको देख सकते हैं। और, और लास्ट डेट ट्वेंटी सेवन जुलाई को होगा फॉर्म फिलअप, जैसे कि आप देख सकते हैं। और आपका टेंटेटिव रिटन एग्जामिनेशन डेट जो है आपका सेवनटीन सितंबर को है, और स्किल टेस्ट जो थर्टी वन अक्टूबर को होगा। अभी पोस्ट का बारे में देखते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एग्रीकल्चर फील्ड असिस्टेंट, इसके लिए आपको क्लास ट्वेल्व साइंस होना पड़ेगा। यहाँ पे टोटल नाइन पोस्ट है। और डाटा एंट्री के लिए आपको क्लास ट्वेल्व पास होने से होगा एनी स्ट्रीम, और ये LDC के लिए भी एनी स्ट्रीम। और ऐसे करके आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा पोस्ट है। और यहाँ पे डायसेक्शन, डायसेक्शन हॉल अटेंडेंट, इसके लिए भी आपको ट्वेल्थ साइंस की ज़रूरी है, और बाकी के लिए नहीं है। और टोटल पोस्ट आपको वन ट्वेंटी है, और ये अनरिजर्व के लिए ट्वेंटी एट पोस्ट है, और नाइन्टी जो APST के लिए अरुणाचल वालों के लिए है। जैसे कि मैंने बता चुका है आपको एग्रीकल्चर फील्ड असिस्टेंट के लिए ट्वेल्थ साइंस ज़रूरी है, और आपका सैलरी होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं starting salary twenty five to eighty one. And LDC के लिए आपको ट्वेल्थ पास सर्टिफिकेट होना है, और आपका सिक्स मंथ डिप्लोमा होना है कंप्यूटर में। और आपका एज, एज में, एज का बात करें तो एटीन टू थर्टी फाइव, और APST के लिए फाइव इयर्स है एज रिलैक्सेशन। इसी तरह आप देख सकते हैं जूनियर असिस्टेंट के लिए भी आपका क्लास ट्वेल्व पास, साइंस ज़रूरी नहीं है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, और आपको मैंने बता चुका था डायसेक्शन हॉल अटेंडेंट के लिए आपको क्लास ट्वेल्व साइंस की ज़रूरी है। और यहाँ पे और एक बात, आपको रिकॉर्ड कीपर के लिए पोस्ट के लिए आपको वन ईयर डिप्लोमा का ज़रूरी है, बाकी में सिक्स मंथ का है, और यहाँ पे वन ईयर का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे वन ईयर डिप्लोमा ज़रूरी है रिकॉर्ड कीपर में। और जैसे कि आपका फ़ी के लिए आपका one fifty APST और two hundred for non APST, कोई भी अप्लाई कर सकता है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं stage one, only stage one होगा जो साइंस बैकग्राउंड वाला के लिए, agriculture field assistant and dissection hall attendant के लिए। और both stage one and stage two होगा lower division clerk, LDC और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए और जेएसए के लिए। स्टेज टू का मतलब है आपका स्किल टेस्ट, आप इस, आपको स्किल टेस्ट पास करना पड़ेगा, आप क्वालिफाई होना पड़ेगा। अभी सिलेबस पे आते हैं, जैसे कि आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, 300 मार्क्स होगा टोटल, यहाँ पे 50 question and two mark each. General English पे आते हैं फर्स्ट, आपका यहाँ पे स्पॉटिंग ऑफ एरर होगा, error, synonyms, opposite word, antonyms, ये सब होगा। और idioms and phrases and one word substitution, जैसे कि आपका यूडीसी में भी है, सेम सेम सिलेबस है। और आपका एलिमेंट्री मैथ्स में भी नंबर सिस्टम होगा, फंडामेंटल एरिथमेटिकल होगा, अलजेब्रा, जियोमेट्री, मेंसुरेशन, ये सब आपका सिलेबस है। आपका ट्रिगोनोमेट्री, स्टैटिक चार्ट होगा। और जनरल नॉलेज पे आते हैं। जनरल नॉलेज में बात करें तो आपका हिस्ट्री होगा, art and culture, geography, economic होगा, जनरल पॉलिटी होगा। और आपका स्टेट के लिए जैसे कि आप Arunachalgk मेरा चैनल में आप डिपेंड कर सकते हैं, जैसे कि मैं अपलोड करता हूँ हमेशा इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर। आपका टोटल 150 क्वेश्चन होगा and two mark each, total 300 होगा और थ्री आवर्स में आपको उसको कंप्लीट करना है। और एक ध्यान देने वाला बात यहाँ पे नो नेगेटिव मार्किंग, आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। स्किल टेस्ट स्टेज टू में आप देख सकते हैं आपका टाइपिंग स्पीड जो 35 वर्ड्स पर मिनट होना पड़ेगा आपका टाइपिंग स्पीड। और आपको फिलअप करते समय क्या क्या ज़रूरी होगा, आपको स्कैन सिग्नेचर ब्लैक पेन से, ब्लैक इंक पेन से और आपका रिसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको अपलोड करना है और क्लास ट्वेल्व मार्कशीट अपलोड करता है। नोट में आपको देख सकते हैं no provision of re evaluation and rechecking answer sheet. हम इसको समझ में नहीं आया, ये हमको एम टी एस में भी देखने को मिला था। आपको री री, आपको रीचेकिंग नहीं हो पाएगा अगर आप सही करें या गलत करें, ये थोड़ा सोचने वाला बात है। एज पे आते हैं, जैसे कि मैंने ऑलरेडी बता चुका है आपका रिलैक्सेशन फाइव इयर्स है, उसका मतलब आप फोर्टी इयर्स हमारे अरुणाचल ए पी एस टी के लिए आप दे सकते हैं। अभी एग्जाम सेंटर पे आते हैं, जैसे कि आपका बोमडीला है, ईटानगर है, नामसाई है, चांगलांग है, आप किसी भी कोने में अरुणाचल का आप बैठ के दे सकते हैं। जैसे कुंसा का है तो आप कुंसा में बैठ के एग्ज़ाम दे सकते हैं। और लास्टली आपको how to apply में आपको Apssb N I C dot in में जाना पड़ेगा, जैसे कि ऑलरेडी मैंने वीडियो बना चुका है, वो आपके लिए हेल्पफुल होगा। आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, उसको आप ज़रूर देखना कैसे फॉर्म फिलअप करता है, स्वयं प्रोसेस रहता है। So all the best guys, अच्छा से पढ़ाई करो और आपके लिए मैं वीडियो हमेशा लाते रहेंगे एंड और इसी तरह बने रही है। See you in the next video, bye bye.